हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? एग्ज़ाम की तैयारी कैसी चल रही है आप लोग की? एक टॉपिक आप लोगों को हमेशा परेशान करता है, एग काउंटिंग। माइक्रोबायोलॉजी में Parasitology के अंदर जो आता है एग काउंटिंग, आप लोगों के लिए एग्ज़ाम ओरिएंटेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों ये। तो आज मैं उसको, अच्छा कुछ बच्चों ने मुझे मेडिकली मैसेज किया कि आ, सर, मेडिकल स्टूडेंट ने कि सर प्लीज़ इसको बता दीजिए, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड में टॉपिक है। तो उसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई मैंने करने की कोशिश की। बात करते हैं इस पर मेथड पे। <clears throat> चार मेथड हैं बच्चों एग काउंटिंग के। एक स्टैंडर्ड वेट माउंट टेक्निक है, मॉडिफाइड कार्टोथिक स्मीयर टेक्निक है, मैक मास्टर एग काउंटिंग चैम्बर है और स्कॉच टैप टेक्निक है। तो egg counting method का ये मेथड होता क्यों है बच्चों? क्या मेथड है इसका, क्या मतलब है, मतलब क्या है इस मेथड का? एग काउंटिंग का मतलब हेलमिन्थ्स जो कि वॉर्म पैरासाइट है, ये एडल्ट स्टेज में एग ले करते हैं फीसेज या स्टूल में, और इन एग्स का स्मीयर बना के हम काउंटिंग की जाती है। तो हम ये मेथड फिर करते क्यों हैं? क्वेश्चन एक ये भी है। ये मेथड हम इन्फेक्शन की सीवियरिटी को जानने के लिए करते हैं, और इसका मतलब एडल्ट वॉर्म एक दिन में अप्रॉक्स कितने एग्स को ले करती है, जिस काउंट करके हम एडल्ट वॉर्म की कंसंट्रेशन का मीडियम का पता लगा लेते हैं, है ना। दूसरी चीज़, लेकिन एक बात हमेशा ख्याल रखिएगा, जो कि मैंने यहाँ पे एक नोट डाउन किया है, ये this is the semi quantitative method, है ना। दूसरी चीज़ ये है कि इसका प्रिंसिपल क्या है और ये कैसे किया जाता है। तो ये कॉमनली टेक्निक के ज़रिए किया जाता है बहुत ज़्यादा। ये चार टेक्निक होती हैं जैसा मैंने बताया, standard wet mount technique, modified Kato thick smear technique, McMaster egg counting chamber, Scotch tape techniques, है ना। और इनका ना सबका प्रिंसिपल लगभग लगभग सेम है, बहुत ज़्यादा अलग नहीं है। बस आप स्लाइड या चैम्बर जो भी यूज़ करोगे वो डिफाइंड अमाउंट पे स्टूल लिया जाएगा, उस पर डिपेंड करेगा कि क्या टेक्निक यूज़ होना है, ठीक है। तो हम फर्स्ट टेक्निक पे बात करेंगे, स्टैंडर्ड वेट माउंट टेक्निक। इसके लिए मैं दूसरा मार्कर ले लेता हूँ क्योंकि इसमें कुछ दिखाई नहीं देगा। दूसरी चीज़ यह है कि स्टैंडर्ड वेट माउंट बहुत सिंपल है बच्चों, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत सिंपल है। First technique standard wet mount technique में ये मोस्टली सिंपल टेक्निक है। One to two milligram, one to two milligram आपने इसमें स्टूल लिया है, कितना लिया? वन टू टू मिलीग्राम स्टूल आपने लिया इसमें, और उसको ग्लास स्लाइड में माउंट करके माइक्रोस्कोप पे फोकस करना है, सिंपली देख लेना है फोर्टी एक्स पे। दूसरी टेक्निक हमारे पास है मॉडिफाइड कार्टोथिक स्मीयर टेक्निक। इसमें एक वर्ड आता है मॉडिफाइड, तो थोड़ा सा इसमें लगाना है दिमाग की मॉडिफाइड इसका नाम क्यों पड़ा है। तो इसमें हम क्या करेंगे, मॉडिफाइड में 50 मिलीग्राम फीसिस लेंगे। कितना लेंगे? 50 मिलीग्राम फीसिस लेंगे। अब इस 50 मिलीग्राम फीसिस में ग्लिसरीन का सोक्ड कवर स्लिप होता है। ग्लिसरीन का क्यों होता है? ग्लिसरीन का इसलिए होता है क्योंकि ग्लिसरीन में जब हम ये जो हमारे पास कवर स्लिप है और इस पे जब चारों तरफ ग्लिसरीन लगी हुई है, इसका मतलब है एयर टाइट हो गया, तो जो आपका सैंपल है वो एयर ड्राई नहीं होगा, इसलिए इसका नाम मॉडिफाइड कार्टोथिक स्मीयर रखा गया है। ठीक है, और उसके बाद सिंपली आप माइक्रोस्कोप पे फोकस कर लीजिए। तीसरी चीज़ आती है, तीसरी टेक्निक आती है मैकमास्टर एग काउंटिंग चैम्बर। इसमें क्या होता है, इसको और देख लेते हैं। इसमें हम लोग मैकमास्टर एग काउंटिंग में 20 मिलीग्राम फीसेस ले रहे हैं। 20 मिलीग्राम फीसेस हमने इसमें लिया। अब 20 मिलीग्राम फीसेस में क्या किया, इसमें वो एक छोट एक वर्ड आ रहा है आप लोग ने, काउंटिंग चैम्बर, कुछ याद आ रहा है काउंटिंग चैम्बर से? टीएलसी डीएलसी वाला चैम्बर, न्यूबॉर चैम्बर, याद आ रहा है उससे? बस इसमें करना क्या है हम लोगों को कि जो मैक मास्टर काउंटर चैम्बर है इसमें 20 मिलीग्राम फीसेस लेंगे, स्क्वायर ग्रिड चैम्बर होता है, और वो लोड करते हैं हम फीसेस से और फोकस कर लेते हैं सिंपली। अब हम चलते हैं लास्ट और मोस्ट इम्पोर्टेंट टेक्निक की तरफ, जिसका नाम है स्कॉच टेप टेक्निक। इसमें हम क्या करते हैं, स्कॉच टेप टेक्निक में क्या कर रहे हैं हम लोग, ये बेसिकली हो क्यों रहा है, जैसे इंट्रोबियस वर्मिक्यूलरिस, टीनिया स्पीशीज़ है या शिस्टोसोमा स्पीशीज़ है, उसके लिए किया जाता है। अच्छा, एक बात मैं बता दूं आप लोगों को कि इसमें एक बात बहुत कॉमन है। इसमें एक बात कॉमन क्या है कि जो एडल्ट वॉर्म है ना, वो ले करता है एग्स को पेरियनल एरिया में। सबसे कॉमन एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा। और इसका क्या है कि ये थ्री कॉन्जिक्यूटिव डेज में लिया जाता है हमेशा, या तो अर्ली मॉर्निंग लीजिए या लेट नाइट लीजिए। इसका सैंपल करेंगे क्या, इसमें एक एडेसिव टेप लेते हैं और पेरी एनाल स्किन में छोटे बच्चों के, अ, जो इन चिल्ड्रंस होते हैं तो उसमें करते क्या है, एक एडेसिव टेप लेते हैं पेरिनाल स्किन पे और वो शॉर्ट वाइल के लिए स्टिक कर देते हैं। उसके बाद वही टेप उठा के बड़े ही ख्याल से, बहुत ही कॉशनली वही स्लाइड पे हम ला के लगा देते हैं।
वही टेप हम ला के उसके लगा देते हैं। उसके बाद ये स्लाइड और ये टेप, इसके बीच में हम लोग डालेंगे क्या, क्या करेंगे आप लोग बताएं मुझे। टोलुइन की एक ड्रॉप डालेंगे, एक टोलुइन की ड्रॉप डालते हैं और फोर्टी एक्स पे सिंपली देख लेते हैं। तो अब आप लोग मुझे बताएं, ये हमारे चारों टेक्निक्स थे। दूसरी चीज़ अब आप लोग मुझे बताएं इसमें आपको क्या टफ लगा, है ना सिंपल, कितना सिंपल है। तो अब आप लोग के अगर एग्ज़ाम में आता है या आप लोग कहीं परफॉर्म करते हो तो सिंपल तरीके से आप लोगों ने समझ लिया उस पर। अगर कोई इसमें प्रॉब्लम आए तो प्लीज़ नीचे कमेंट में मुझे बताइएगा, मैं उसको आंसर करूँगा। और भी ऐसी वीडियोस मैं भेजता रहूँगा आप लोगों तक नई नई, और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को नई नई वीडियोस मिलती रहें। चलो good night, thank you and best of luck बच्चों।